सो फ्रेंड्स नमस्कार, वेलकम, प्रणाम आप सभी को मेरा। तो प्यारा सा मुखड़ा लेके हाजिर हूँ मैं आपके सामने। तो आज मैं बात करूँगी अपनी ऑरिफ्लेम कंपनी का सबसे बेस्ट, सबसे बेहतरीन, सबसे प्यारा, सबसे न्यारा, मतलब जितनी भी तारीफ़ करो उतना कम है उस प्रोडक्ट की। तो उसका नाम है वेल सूपी। तो इसको आ, मैं पिछले आ, एक महीने से ले रही हूँ। इसके साथ साथ में मैं ये वेलनेस की जो कैप्सूल है वो भी ले रही हूँ और ये ओमेगा थ्री की जो टैबलेट है वो भी ले रही हूँ। ये ये तीनों मैं साथ में ले रही हूँ। तो मैं अभी इसके फ़ायदे के बारे में आपको बताती हूँ कि इससे मुझे क्या क्या फ़ायदे हुए। आ, मैं इसके लिए ना इतनी श्योरिटी से के साथ इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं गाँव में रहती हूँ, हाउस वाइफ हूँ, हस्बैंड बाहर रहते हैं, तो घर की ना सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे सर पे होती है। बच्चों के पीटीएम से लेके लाइट का बिल भरने तक का, मतलब जितने भी सारे घर के काम होते हैं वो सारे मुझे देखना होता है। अच्छी जगह जाना, बुरी जगह जाना, सबको देखना क्या है, आ, मतलब बाहर जाना है, घर में करना, सारा कुछ मैं करती हूँ। तो इससे सारे काम मैं पहले भी करती थी, अभी भी करती हूँ। पहले करती थी तो मतलब एक काम के बाद मैं इतना ज़्यादा थक जाती थी कि मतलब मैं सोती रहती थी और उस थकान की वजह से इतना सारा चिड़चिड़ापन मेरे अंदर रहता था, इतनी थकावट महसूस होती थी। और सबसे बड़ी बात, मेरी एज थर्टी फाइव है। अभी लास्ट ईयर्स में मतलब मेरे जोड़ों में मतलब इतना दर्द होने लगा, हाथ पाँव के जोड़ों में, कमर में, मतलब इतना पेन होने लगा कि मुझे अपना चेकअप कराना पड़ा। मैंने आ, सारे चेकअप करवाए तो डॉक्टर ने मुझे बताया कि मेरी बॉडी में विटामिन्स की बिल्कुल आ, कमी हो चुकी है, तो मुझे लंबी दवाइयाँ खानी पड़ेंगी। मैंने दो महीने के लिए दवा कंटिन्यू करी, उसके बाद मैंने ब्रेक लिया कि आ, मतलब मुझमें कितना इम्प्रूव हो रखा है। तो चार दिन के बाद मुझे फिर वही दर्द शुरू होने लगे। तो मैंने डॉक्टर से पूछा, मैंने कहा आप मुझे क्या पेन किलर दे रहे हो कि जिसकी वजह से मैं जितनी देर दवा खा रही हूँ उतनी देर सब ठीक रहता है, लेकिन उसके बाद फिर वही दर्द शुरू होता है। तो डॉक्टर ने कहा हाँ पेन किलर है, लेकिन ये उतना आ, मतलब आपको डिफेक्ट नहीं करेगा जितना कि एक पेन किलर लेने से होता है। वो पेन किलर है लेकिन उसके साइड इफेक्ट आपको नहीं होंगे। इतना तो मैं समझ सकती हूँ कि अगर हम ये अंग्रेज़ी दवाइयाँ खा रही हैं, खा रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं हमारे, हमको डैमेज ज़रूर करेंगे, हमारे जो भी हार्ट है या हमारे जो भी मतलब वो प्रॉब्लम तो करेगा।
तो आ, मैंने वो दवाइयाँ छोड़ दी और मैं उसी दर्द के संग अपनी ज़िंदगी को जीने लगी। मतलब वो दर्द तो है लेकिन उसके साथ साथ में ना माइंड में एक चीज़ बैठ गई कि मैं अभी से इतने दर्द में तो मैं मतलब वो तो मतलब जान का तो किसी को पता नहीं होता कब, लेकिन वो तो है कि मैं अभी थर्टी फाइव की हूँ, मुझे मेरे आगे बहुत सारा टाइम बचा है तो मैं कैसे इतना कंटिन्यू कर पाऊँगी। तो उसी बीच मैं अपनी कंपनी से जुड़ी और मुझे ये आ, मतलब कह सकती हूँ वरदान मिला। और फिर ऑरिफ्लेम कंपनी की तरफ़ से ये मुझे वरदान मिला, जिसे कंटिन्यू किए हुए मुझे एक महीना हो गया है और मेरे अंदर इतने सारे चेंजेस आ गए हैं। एक तो देखिए कितना प्यारा चेहरा हो गया है मेरा, ऊपर से ना इंटरनल प्रॉब्लम जो सारी प्रॉब्लम थी वो सारी ख़त्म हो गई है, जोड़ों का दर्द ख़त्म हो गया, कोई दवा नहीं ले रही हूँ। और सर में इतना सारा दर्द रहता था वो सब की कोई दवा नहीं ले रही हूँ। और इंटरनल प्रॉब्लम की आपको बात करूँ तो आ, मेरा मतलब सफ़ेद पानी ना कंटिन्यू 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 इतना गिरता था कि मतलब मुझे उसके लिए भी अब अलग से दवा लेनी पड़ती थी, वो मैंने बंद कर दी है। और जब एमसी की डेट मेरी आती थी ना तो मुझे ना उस डेट को देखे डर लगता है कि मतलब अब फिर से वो डेट आने लगी है, तो मैं वो चार से पाँच दिन में कैसे जीऊँ, मतलब कैसे मैं घर के काम भी करूँगी और मैं कैसे अपने आप को संभालूँगी कि मतलब उन चार दिनों में जो प्रॉब्लम है मुझे होती थी ना, मतलब इतना सर का दुखना, इतना कमर में पेन होना, वो सारे दर्दों से मुझे आराम मिला हुआ है। मैं मतलब सोच भी नहीं सकती हूँ कि मैं एक अंदर से इतना अपने आप को फ्री महसूस कर रही हूँ कि हाँ इन सब मतलब मैंने सोच लिया था कि शायद इन चीज़ों का कोई इलाज ही नहीं है अब, क्योंकि मैं दवाइयाँ खा रही थी तो सब कुछ ठीक हो रहा था, अगर दवाइयाँ बंद कर रही थी तो सब कुछ सेम हो रहा था। लेकिन थैंक्स मेरे, अब मैं अपनी अपलाइन को करती हूँ सबसे पहले, जिन्होंने मुझे इधर ज्वाइन करा, इतना सारा समझा के, वरना मैं ज्वाइन भी नहीं कर रही थी, उन्होंने मुझे ज्वाइन करवाया, उनका बहुत थैंक यू. मेरे लीडर्स का जो मुझे ट्रेनिंग दिया, जिन्होंने मुझे इसके बारे में बताया कि ये आ, एक तो हमारे बिज़नेस के लिए, बिज़नेस तो छोड़ो मुझे उसका तो वो मैं जब करूँगी तब करूँगी, लेकिन अभी जो मेरे को प्रॉब्लम था वो इससे वो दूर हो गया है। तो थैंक यू सो मच, बहुत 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 सारा थैंक यू. और मैं आप लोगों को भी बोलती हूँ कि आप ऑरिफ्लेम से जुड़ो या ना जुड़ो, मैं हर एक हाउस वाइफ से कहती हूँ कि आप अपना ध्यान रखो, क्योंकि जब हम अपना ध्यान रखेंगे ना तो तभी अपने घर का, अपने परिवार का ध्यान रख पाएँगे। और ये एक इतनी अच्छा प्रोडक्ट है, इतना इसको आप दवा नहीं समझिएगा, ये दवा नहीं है, ये प्रोटीन शेक है। वो आ, जैसे आ, हमारे बच्चे ना आजकल जिम जाते हैं, वो प्रोटीन शेक लेके आते हैं, वो सब वो वो उनमें केमिकल होते हैं, लेकिन ये ये सिर्फ फ्रूट्स के रसों से बना हुआ है।
इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। आपका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो इसे ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा लॉस हो गया है तो इसे ले सकते हैं, थायराइड में ले सकते हैं, हर एक प्रॉब्लम में इसको ले सकते हैं। इसको लेने में कोई भी बुराई नहीं है। आप अगर हाँ अगर बहुत बड़ी भी किसी बीमारी से आप जूझ रहे हैं तो उसके लिए आपको डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ेगी। ब्लड प्रेशर, शुगर, थायराइड, इसको सब वेट लॉस के लिए, वेट पुट ऑन के लिए सब लोग इसे यूज कर सकते हैं। इसे जेंट्स यूज कर सकते हैं, लेडीज़ यूज कर सकते हैं, बच्चे यूज कर सकते हैं बारह साल से ऊपर को। तो आ, इतना ही था। बहुत आ, सारा थैंक you Oriflame को, बहुत सारा थैंक यू मेरे लीडर्स को। और बाय बाय।